I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.
So guys आज का ये वीडियो एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक के होने वाला है कि क्यों गाइस आप लोग का आप लोग का कोई भी monster fish हो जाए, आप लोग को लोकल जो रिवर्स होता है, लोकल जो PONDS होता है, उसमें छोड़ना क्यों नहीं चाहिए। क्योंकि गाइस मैं इतना दिन से बहुत आर्टिकल पढ़ रहा था, कुछ दिन पहले प्लेको का आर्टिकल आया, उससे पहले कुछ दिन एलिगेटर गार का आर्टिकल आया कि भाई ऐसा फॉरेन मछली पकड़ लिया, इतना बड़ा हो गया। तो गाइस इसलिए मैं आज एक टॉपिक के वीडियो बनाना चाहता हूँ कि क्यों आप लोग को आप लोग का monster fish नहीं छोड़ना चाहिए, क्या उसका डिसएडवांटेज है। सो गाइस आज का वीडियो इंटरेस्टिंग होने वाला है बहुत, वीडियो पूरा एंड तक देखना। वीडियो थोड़ा सा भी अच्छा लगे वीडियो को एक लाइक कर देना और चैनल पर भी नहीं होता सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी प्रेस कर देना। चलिए गाइस आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो पहले शुरू करता हूँ, कुछ दिन पहले जो न्यूज़ आया था कि प्लेको को रिवर बॉडी में छोड़ दिया। देखिए गाइस प्लेको आप लोग सपोज दो ठो प्लेको छोड़े, प्लेको जो है बहुत ही एल्गीज और प्लांट्स खाता है और आप लोग को पता है ओपन जो लोकल रिवर बॉडीज होता है, जो PONDS होता है, उसमें एल्गी लेवल बहुत ही हाई होता है। ये खाता है, बहुत ही फास्ट ग्रो करता है, ये भी आप लोग को पता होगा, और बहुत जल्दी अंडा भी दे देता है। सो गाइस बेसिकली क्या होता है, आप लोग अगर दो रखे या फिर चार रखे, मतलब चार छोड़ दिए, उसके बाद वो धीरे धीरे साल में पंद्रह बीस पच्चीस तीस ऐसा करके बढ़ते बढ़ते सौ डेढ़ सौ दो सौ तक चला जाएगा। उसके बाद क्या करेगा, सिंपली लोकल जो रिवर बॉडीज है इकोसिस्टम पूरा डैमेज कर देगा। कैसे कैसे देखिए, कोई कोई क्या करता है, छोटा फिश फार्मिंग करता है जो खाने वाला होता है या फिर और कोई फिश होता है, तो क्या होता है वो लोग जो है छोटा फिश को उठा के खा लेगा, बड़ा फिश को डैमेज तो नहीं करेगा, पर वो लोग जब बड़ा हो जाएगा छोटा फिश को मार देगा और इतना पॉपुलेशन बढ़ जाएगा कि आप लोग और कुछ कर भी नहीं सकते। इसलिए गाइस ये प्लेको का कुछ दिन पहले ही खबर आया था, आई थिंक थ्री फुट या थ्री पॉइंट फाइव फुट का था ब्लैक कलर प्लेको, कि ऐसा लिखा था फॉरेन मछली पकड़ में आ गया। सो गाइस बेसिकली ये तो फॉरेन तो नहीं है, पर फिर भी आप लोग को ऐसा नहीं करना चाहिए। प्लेको का केस आप लोग को समझ आ गया होगा, इसीलिए ही जो है प्लेको को बैन कर दिया गया है इंडियन वाला, क्योंकि इंडियन बहुत ही फास्ट ग्रो करता है, बहुत बड़ा भी होता है, इसलिए बैन कर दिया गया है। अभी कुछ जो एक्सोटिक्स में आता है, मतलब फॉरेन से इंपोर्ट किया जाता है, वो सब अभी भी लीगल है। और जो कुछ दिन पहले न्यूज़ आया था, आई थिंक जितना मेरे को याद है, कुछ दिन तो नहीं, शायद एक साल हो गया होगा, मेदिनीपुर साइड में आप लोग सुने होंगे। तो गाइस उस साइड में एलिगेटर पकड़ में आया था, आई थिंक चार फीट का एक एलिगेटर को मतलब पकड़ के दिखाया था, लोकल बॉडीज में छोड़ दिया था। उससे पहले एरापाइमा का न्यूज़ आया था कि फार्मर्स लोग जो एरापाइमा को मतलब बेसिकली पकड़ के उसे काट के खा लिया था। मतलब सोच सकते हैं आप लोग अगर छोड़े तो उसका क्या अंजाम हो सकता है। एक एरापाइमा का कॉस्ट आप लोग को पता होगा, आठ हज़ार नौ हज़ार से खरीदेंगे, उसके बाद छोड़ देंगे, फिर वो लोग जो है उसे मार देगा। यही होता है बेसिकली।
सो गाइस आप लोग, मेरे को पता है कि बहुत कोई ऐसे यूट्यूब में वीडियोस है monster fish नया ला रहा है, देखने में सुंदर है, उससे इंस्पिरेशन होकर हम लोग पालते हैं। पर पालने के बाद क्या, उसका मेंटेनेंस का क्या? एट लास्ट आप लोग अगर नहीं रख सकते तो उसे बेच देंगे या फिर कहीं पे छोड़ देंगे। गाइस ये तो नहीं हो सकता ना। देखिए कुछ कुछ फिश ऐसे लोकल बॉडीज में छोड़ देंगे तो ठीक है। सपोज आप लोग गोल्ड फिश छोड़े फार्मिंग कर रहे हैं, गप्पीज छोड़े फार्मिंग कर रहे हैं, ये सब ठीक है। monster fish में कुछ कुछ ठीक है, suppose tiger shovelnose, red tail catfish, तब पर भी ये लोग इकोसिस्टम डैमेज करेगा क्योंकि मछली को खा लेगा, ये भी ठीक नहीं है। छोटा मोटा फिश ही ठीक है, पर आप लोग अगर ये सब फिश छोड़े, suppose era alligator gar, arapaima, arapaima तो सबको खाएगा, एलिगेटर गार वैसे ही ह्यूमन को उतना डैमेज नहीं करेगा, पर फिर भी डर है कि आप लोग अगर सपोज कोई अनजान आदमी उस लोकल बॉडी में जाके उतर गया, सो एरा अगर एलिगेटर गार कुछ नहीं करेगा तो बहुत ही अच्छा, पर करेगा तो हालात खराब कर देगा एकदम काट के। एलिगेटर गार को छोड़िए, बहुत कोई बोलता है पिराना को रखने में क्या होगा लोकल बॉडीज में। गाइस देखिए पिराना पहला बात झुंड में रहता है, अकेला कभी नहीं अटैक करता है, कभी आप लोग नहीं देखेंगे। अगर सिंगल रहेगा तो बात अलग है, झुंड में पूरा अटैक करता है। सपोज कोई अनजान आदमी चला गया ना, एलिगेटर गार तो जस्ट काटेगा, पिराना क्या करेगा, खा लेगा सिर्फ उठा के, कोई भी हो जाए पूरा मतलब खत्म कर देगा उधर। इसलिए पिराना तो एकदम छोड़ना ही नहीं चाहिए। पिराना अगर पाल रहे आपको उसको लाइफ टाइम के लिए रखना होगा, लाइफ टाइम के लिए रिस्पॉन्सिबिलिटी लेना होगा, और else you should not keep piranha in your home, क्योंकि गाइस पिराना बहुत ही डेंजरस होता है। पिराना कुछ भी कर सकता है, अकेला रखेंगे तब भी काटेगा, झुंड में रखेंगे तो तब तो खत्म ही कर देगा, पूरा खून बहा देगा एकदम। इसलिए ये सब छोड़ना नहीं चाहिए। देखिए आप लोग सपोज कुछ फार्मिंग कर रहे हैं और अनजान आदमी आके उसमें arapaima छोड़ दिया, एलिगेटर गार छोड़ दिया, तो धीरे धीरे क्या होगा, आपका मछली को खाने लगेगा, आपका पूरा लॉस होना शुरू हो जाएगा। ये सब फिश इसलिए ये सब लोकल रिवर बॉडीज में छोड़ने के लिए नहीं है, ये आप लोग को पॉन्ड बना के पॉन्ड में रखने के लिए ये सब फिश है, ना कि लोकल बॉडी में छोड़ने के लिए। इसीलिए एक monster fish खरीदने से पहले दो बार सोचिए, क्योंकि मेरे को पता है आप लोग इंस्पिरेशन इंस्पिरेशन तो मिलता है, इंस्पायर होता है यूट्यूब का वीडियो देख के, arapaima खरीद रहे हैं, एलिगेटर खरीद रहे हैं, तो मेरे को भी खरीदना है। ऐसा मेरे को भी इंस्पिरेशन हुआ था, रेड टेल कैटफिश खरीद रहा है, एरा एरोवाना खरीद रहा है, तो मेरे को भी हुआ था। पर अल्टीमेटली ये लोग जो है अगर रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं ले सकते तो बहुत ही दिक्कत वाला बात होगा। कोई भी आप लोग अगर बेचेंगे तो कोई खरीदेगा भी नहीं, इतना बड़ा फिश को कौन खरीदेगा, तो आप लोग के पास चारा नहीं रहेगा, आप लोग जाके छोड़ देगा एक अंजाम नदी पे, उसके बाद आप लोग को रिजल्ट पता होगा। सो गाइस ये एक बेसिकली मैं टॉपिक कवर करना चाहता हूँ कि आप लोग को ये सब करना नहीं चाहिए। आप लोग अगर monster fish पाल रहे हैं बहुत अच्छा पालिए, पर आपको एक पॉन्ड या फिर एक बहुत ही बड़ा टैंक का अंजाम मतलब कैसे भी हो आपको इंतज़ाम करना होगा, नहीं तो आप लोग को पालना नहीं चाहिए। नहीं तो क्या होगा देखिए इन फ्यूचर या तो आपका फिश ह्यूमंस के ऊपर अटैक करेगा या फिर ह्यूमंस आपका फिश को अटैक करके मार देगा, यही होगा। इसलिए guys be careful before taking monster fish. So guys यही बोलना चाहता हूँ। आप देखिए, आप लोग डिसीजन लीजिए क्या होगा। monster fish पाल रहे हैं तो जो बोला आप लोग को दिमाग में रखना होगा, उसके बाद monster fish पालिए। सो गाइस आज का वीडियो थोड़ा सा भी इन्फॉर्मेटिव और अच्छा लगा है तो वीडियो को एक लाइक कर देना, लाइक के बिना कहीं मत जाना और चैनल पर भी सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी प्रेस करना ऐसा और वीडियोस इन फ्यूचर रेगुलरली देखने के लिए। तो चलिए गाइस आज की इस वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पर, तब तक के लिए good bye and thank you for watching this video.